हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी। मैं आपकी टीचर सीमा आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने इस YouTube channel SR education पे। बच्चों कैसे हो आप सभी, आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है? I hope कि सब पढ़ रहे होंगे और मस्त होंगे। बेटा आज हम Haryana GK के मोस्ट इम्पोर्टेंट 25 क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि एचएसएससी के सभी एग्जाम्स, एसटेट और सीईटी टेस्ट वगैरह ये सब के लिए जो हैं उपयोगी होंगे। ठीक है बेटा, चल तो चलिए फिर शुरू करते हैं हमारे आज के क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Haryana साहित्य अकादमी का गठन कब हुआ? तो बच्चों Haryana साहित्य अकादमी का गठन हुआ 9 जुलाई 1970 को। और अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि Haryana साहित्य अकादमी का मुख्यालय कहाँ पे है, तो वो है बेटा है पंचकूला में। ठीक है, इसका मुख्यालय पंचकूला में है और इसकी स्थापना हुई 9 जुलाई 1970 को। नेक्स्ट, Haryana में अंतर्राष्ट्रीय क्राफ्ट मेला कहाँ लगता है? तो ये बेटा सूरजकुंड में लगता है, फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट में लगता है और ये फरवरी में लगता है, हर महीने 1 से 15 फरवरी तक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरजकुंड क्राफ्ट मेला कब लगता है? देखिए वही आ गया, ये मेला जो है ये हर एक वर्ष लगता है और ये 1 से 15 फरवरी तक हर साल लगता है। Haryana का नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana का सबसे चर्चित और लोकप्रिय कवि कौन है? तो बेटा Haryana का सबसे चर्चित और लोकप्रिय कवि जो है वो पंडित लक्ष्मी चंद को माना जाता है। ये एक बहुत ही फेमस Haryana के लोक कवि हैं और इनका जन्म जो है वो कहाँ पे हुआ था, बताइए, कमेंट करके बताइए आप किस डिस्ट्रिक्ट में इनका जन्म हुआ था। तो इनका जन्म हुआ था बेटा सोनीपत में और इनका जन्म हुआ था 1903 में और इन 1903 से 1945 से। ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, Haryana में सुल्तानपुर नेशनल पार्क किस जिले में है? तो सुल्तानपुर नेशनल पार्क है जो वो गुरुग्राम में और ये फर्रुखनगर तहसील में आता है। ठीक है, और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1972 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, Haryana में कलेसर राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है? तो कलेसर राष्ट्रीय उद्यान जो है वो है यमुनानगर जिले में और इसका नाम जो है क्या है? यमुनानगर में, और इसका नाम क्या है? कलेसर। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी बेटा 8 दिसंबर 2003 को। और इसका क्षेत्रफल कितना है? इसका क्षेत्रफल है ग्यारह हजार पाँच सौ सत्तर एकड़ में ये फैला हुआ है। अच्छा, इसका नाम कलेसर किस लिए है ये बताइए आप कमेंट करके। ये क्वेश्चन बताइए। तो बेटा इनका नाम जो कलेसर है ना, क्योंकि ये जो उद्यान है ना इसमें एक शिव मंदिर है और उसी के नाम पर इसका नाम जो है वो कलेसर रखा गया है, भगवान शिव के मंदिर के नाम पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है बेटा Haryana में मगरमच्छ प्रजनन केंद्र कहाँ पे है? तो ये है भोर सैदान कुरुक्षेत्र में। और गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र कहाँ पे है? ये है पिंजौर पंचकूला में। और मोर चिंकारा प्रजनन केंद्र, ये क्वेश्चन भी एचएसएससी पूछ चुकी है कई बार, ये आया, ये इसका आंसर होगा बेटा झाबुआ, ये रेवाड़ी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Haryana में इंडियन नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी कहाँ है? तो ये है बेटा बिनोला गुरुग्राम में, बिनोला गांव में है, गुरुग्राम में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी बेटा 2013 में। ये भारत की जो डिफेंस यूनिवर्सिटी है, भारत में टोटल कितनी डिफेंस यूनिवर्सिटी हैं बताइए कमेंट करके। तो भारत में है बेटा बेटा टोटल चौदह डिफेंस यूनिवर्सिटी, उनमें से ये एक Haryana में है और इसकी स्थापना हुई थी 2013 में। और जो पहली डिफेंस यूनिवर्सिटी है वो है देहरादून में, जिसकी स्थापना हुई थी 1922 में देहरादून में, जो कि उत्तराखंड में है। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है Haryana में केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ पर है? ये जो Haryana का एकमात्र सेंट्रल यूनिवर्सिटी है ये है महेंद्रगढ़ के जाटपाली में। कहीं कहीं पर ये आपको जयंत पाली भी मिल जाएगा। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी बेटा 2009 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है Haryana किन अक्षांशों के बीच है? तो Haryana है 27 डिग्री 39 से 30 से 55 उत्तरी अक्षांश। नेक्स्ट क्वेश्चन, और वो तो थे बेटा अक्षांशों, और ये यहाँ पे पूछा हुआ है देशांतर। देशांतर कौन से हैं? देशांतर है बेटा सेवेंटी फोर से ट्वेंटी नाइन से सेवेंटी सेवन डिग्री थर्टी सिक्स पूर्वी देशांतर। ये उत्तरी अक्षांश है और ये पूर्वी देशांतर है, इनमें आप कंफ्यूज मत होना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सी नदी Haryana की पूर्वी सीमा निर्धारित करती है? यानी कि जो पूर्व में Haryana की सीमा है उसको निर्धारित करती है, तो ये है बेटा यमुना नदी। और ये Haryana और उत्तर प्रदेश के बीच में प्राकृतिक सीमा बनाती है। प्राकृतिक तौर से इसने, इस नदी ने, यमुना नदी ने Haryana और यूपी को अलग किया हुआ है, ये बिल्कुल बॉर्डर पे है। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana का वह कौन सा प्रदेश है, सॉरी भारत का वह कौन सा प्रदेश है जिसके सभी पर्यटन स्थलों के नाम जो है पक्षियों के नाम पर रखे गए हैं? तो वो है बेटा Haryana. Haryana में जितने भी पर्यटन स्थल हैं उन सभी के नाम जो है पक्षियों के नाम पर रखे गए हैं। और Haryana में टोटल कितने पर्यटन स्थल हैं जो Haryana सरकार के अंडर में आते हैं? वो हैं बेटा 44 और 44 के सभी के नाम जो है वो पक्षियों के नाम पर रखे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Haryana की 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या कितनी है? तो जो 2011 में Haryana की जनगणना हुई थी उसके अनुसार जो जनसंख्या है वो कितनी है, बताइए आप कमेंट करके। वो है बेटा दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हजार चार सौ बासठ, ठीक है। टोटल कितनी है? दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हजार चार सौ बासठ। और अगर ये पूछा जाए कि Haryana का उसमें पूरे भारत में देखा जाए तो कौन सा नंबर है जनसंख्या में, तो वो है बेटा Haryana का अट्ठारहवां नंबर है, ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार Haryana में लिंगानुपात कितना है? तो यहाँ पर बेटा लिंगानुपात है Haryana का 877, वैसे एक्चुअल में ये 879 है, लेकिन यहाँ पर 877 दिया हुआ है, 879 है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार Haryana का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो घनत्व है बेटा 573 व्यक्ति प्रति किलोमीटर के हिसाब से ये अनुमान लगाया जाता है। और Haryana में जो जनसंख्या घनत्व है वो कौन से ज़िले का सबसे कम है? तो वो है बेटा सिरसा का। और सबसे ज़्यादा जो है वो है फरीदाबाद का जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा है, और सिरसा का जो है वो सबसे कम है, ठीक है बेटा। और ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हरि अंग्रेजों ने Haryana को पंजाब में कब मिलाया? अंग्रेजों ने Haryana को पंजाब में मिलाया अठारह सौ अट्ठावन में। ये बेटा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद में मिलाया गया था। अच्छा, इससे पहले Haryana किसका हिस्सा था ये बताइए। अठारह सौ अट्ठावन से पहले Haryana जो है वो उत्तर प्रदेश का हिस्सा था, बाद में इसको पंजाब में मिला दिया गया, ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, Haryana पंजाब Haryana पंजाब का सीमांकन किस आयोग ने किया? तो ये था जेसी शाह आयोग। Haryana को पंजाब से अलग किया था जेसी शाह आयोग ने, ठीक है बेटा। और जेसी शाह आयोग की स्थापना कब हुई थी? जेसी शाह आयोग की स्थापना हुई थी तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को। और इसकी रिपोर्ट कब आई थी? रिपोर्ट आई थी इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को। Haryana पंजाब सीमा आयोग का गठन किया था इसने, जेसी शाह आयोग ने। ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana पंजाब सीमांकन किस आयोग, ये देखिए यहीं पे यही पूछ लिया गया कि Haryana पंजाब की सीमा का जो है निर्धारण वो कौन से आयोग ने किया था? तो ये किया था बेटा जेसी शाह आयोग ने। और इसकी स्थापना कब हुई थी वो मैं आपको बता चुकी हूँ। इसकी स्थापना हुई थी तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को और इसने अपनी जो है रिपोर्ट इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को पेश कर दी गई थी इसके द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, ये देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार किस राज्य में महिलाओं का प्रति हजार पुरुषों पर अनुपात सबसे कम है? तो वो है बेटा Haryana का। और ये बहुत ही शर्मनाक बात है। Haryana का कितना है लिंग अनुपात, जो कि पूरे भारत में सबसे कम है, वो है एट सेवेंटी नाइन। और सबसे ज़्यादा कहाँ का है बेटा? सबसे ज़्यादा है केरल का। केरल का कितना था? एक हज़ार चौरासी, सबसे ज़्यादा, सबसे बढ़िया लिंगानुपात इनका। और Haryana का सबसे कम है और केरल का सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रजिया बेगम का कत्ल कहाँ हुआ? रजिया बेगम का कत्ल बेटा Haryana के ये कैथल जिले में हुआ था। और कब हुआ? ये हुआ 1940 में। रजिया बेगम ये 1236 में दिल्ली की गद्दी पर बैठी थी और 1240 में इसका कत्ल हो गया। और इसके पिता जो है इल्तुतमिश थे और इनका संबंध जो है बेटा वो है गुलाम वंश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानीपत का पहला युद्ध कब हुआ? पानीपत का पहला युद्ध हुआ बेटा 1526 में। इसकी एक्चुअल डेट है 21 अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस। और ये किन किन के बीच में हुआ था? ये हुआ था बेटा बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में के बारे में यही पूछा हुआ है कि पानीपत का पहला युद्ध किन किन के मध्य हुआ था? ये हुआ था बेटा इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच में। बाबर जो है ये मुगल था और इब्राहिम लोधी इसका संबंध लोधी वंश से था और ये दिल्ली सल्तनत का शासक था। इन दोनों के बीच में युद्ध जो है वो Haryana के पानीपत जो जिला है वहाँ पर हुआ था। और ये युद्ध कब हुआ था? 21 अप्रैल 1526 को। इस युद्ध में इब्राहिम लोधी जो है वो हार जाता है और ये मारा जाता है। और बेटा ये भारत के इतिहास का पहला ऐसा शासक है जो युद्ध स्थल में मारा गया था। ये क्वेश्चन भी एक बार आया हुआ है एग्जाम में, कब आया था ये मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन ये एकमात्र भारत का ऐसा शासक है जो युद्ध स्थल में मारा गया था। और इसका मकबरा कहाँ है? इसका मकबरा भी इब्राहिम लोधी का मकबरा ये पानीपत में ही है। और बाबर ये इस, ये इस युद्ध में जीत गया था और इसने फिर मुगल वंश की स्थापना की थी भारत में। मुगलों का शासक था ये, पहला शासक, इसने मुगल वंश की नींव रखी थी, ठीक है बेटा। और ये कब से कब तक था? ये पंद्रह सौ छब्बीस से ये तीस तक था, ठीक है। 1530 में इसकी मृत्यु हो गई थी। तो ठीक है बेटा, ये थे आज के हमारे Haryana gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन। और बेटा ये क्वेश्चन जो ये हर एक एचएसएससी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये हमारे एसटेट के लिए इंपॉर्टेंट है, और ये सीईटी जो कि Haryana में अब सीईटी के थ्रू ही जो है भर्तियां की जाएंगी, आप सबको पता ही है, उसके लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बेटा अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी है, क्वेश्चन कैसे लगे, और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद।